हेलो स्टूडेंट्स हमारा न्यू चैप्टर टॉपिक क्या है? compairing एंड अरेंजिंग नंबर उसमें क्या आता है? Bigger smaller biggest smallest okay bigger smaller biggest smallest तो सबसे पहले हम देखते हैं bigger count the biggest count the object in each set write the number tick right the bigger number okay क्या दिया है हमें? क्या पूछा है? बिगर नंबर पूछा है ओके और हमें दो कंपैरिजन करना कंपेयर करना है, दो चीज़ों को कंपेयर करना है ओके और हमें जो बिगर दिखता है काउंट करके हमें बिगर जो दिखता है उसे ऐसे राइट क्लिक करना है ओके पहले, पहला एग्जाम्पल कैसा है देखो ओके सबसे पहला एग्जाम्पल देखो। यहाँ तीन कैंडल्स है ओके कितने हैं? वन टू थ्री और उस, उसके बाद क्या है ये? वन टू थ्री फोर क्या है? कप है। इसको हमें कंपेयर करना है ओके ये कितने कैंडल्स है? तीन। और ये कप कितने हैं? फोर। तो बिगर कौन सा है? हमें क्या क्या बताना है? बिगर। तो हमारा बिगर कौन सा है? थ्री या फोर? हमारा बिगर है फोर। तो हम ऐसे राइट टिक करना है हमें। यह दिया है ना कि बिगर को राइट टिक करना है वैसे ही। अब मैं सेकंड वाला आपको बताती अब हम, हमें पेरू और ऑरेंज में कंपेयर करना है, ओके? अब हम सबसे पहले पेरू काउंट करेंगे। One, two, three, four, five, six, okay? Five five, six कितने हैं? सिक्स तो हम यहाँ सिक्स लिख देते हैं, ओके? फिर ये ऑरेंज कितने हैं? One, two, three, four, five. Five. Compare किया हमने? काउंट किया, ओके? पहले ये आए सिक्स और ये क्या आए? फाइव, ओके? तो हमें देखना है कि बिगर कौन सा है। कौन सा है इसमें बिगर? सिक्स या फाइव? फाइव सिक्स से बड़े, सिक्स फाइव से क्या होते हैं? बड़े होते हैं। हाँ, सिक्स क्या होते हैं? फाइव से बड़े होते हैं, इसलिए हमें वो बिगर है सिक्स, इसलिए हमें ऐसे राइट टिक करना है। ओके, समझ में आया सबको? हमें पहले काउंट करना है, उसके नीचे ऐसे लिखना है और बाद में जो बिगर होगा उसे ऐसे टिक करना है। ओके, अब इसके आगे के दो है। तो ये दो एग्जाम्पल आप सॉल्व करने की कोशिश करो, ओके? आपको ये समझ में आया? ऐसे ही करना, पहले काउंट, फिर देखना, कंपेयर करना कि कौन सा बड़ा है, फिर क्या करना, इसे राइट टिक करना, okay? Understand? Okay, thank you.